आज दुनिया की top 100 कंपनियों में टॉप पोजीशन पर अधिकतर हिंदुस्तानी बैठे हैं, चाहे वो गूगल के सुन्दर पिचाई हों, माइक्रोसॉफ्ट के सत्य नडेला हों या फिर twitter के पराग अग्रवाल। को उन पर गर्व है और रहेगा भी, क्योंकि हिंदुस्तान जिसे पश्चिमी दुनिया सांपों को नचाने वाली कौम मानते थे, आज चंद हिंदुस्तानी पूरी दुनिया की सबसे बड़ी कंपनियों को अपनी उंगलियों पर नचा रहे हैं। हमारे साथ में एक और भी मुल्क है, नाम है उसका पाकिस्तान। कभी हमारा ही हिस्सा था और हमसे एक दिन पहले आज़ाद भी हुआ था। उसको भी अपने ऊपर बहुत गर्व है, होना भी चाहिए, क्योंकि आज दुनिया में गधों की population में वो तीसरे स्थान पर है। दुनिया का वो इकलौता ऐसा मुल्क है जहां हर साल गधों की जनसंख्या तकरीबन एक लाख बढ़ जाती है। गर्व उनको इस बात पर भी है कि इस समय जब पाकिस्तान की अर्थव्यवस्था बहुत नाजुक दौर से गुजर रही है, उनके हुक्मरान इन गधों को अपने मित्र राष्ट्र चीन को export करके देश की खस्ता हालत को पटरी पर लाना चाहते हैं। वैसे तो बात कुछ हद तक ठीक भी है। एक तरफ जहां कंगाल पाकिस्तान को विदेशी मुद्रा की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, वहीं चीन को हर साल 40 लाख गधे अपनी पारंपरिक चिकित्सा के लिए चाहिए होते हैं। नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है विजय ठाकुर और मैं आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel India Hertz में। आइए आज हम बात करते हैं पाकिस्तान चाइना की donkey economy की। चीन के लोग गधों की खाल को उबालकर उसका जिलेटिन बनाते हैं और फिर उससे अपनी पारंपरिक दवाई EJAIO, इस दवाई की मांग पूरा करने के लिए उनको हर साल 40 लाख गधे चाहिए होते हैं, जबकि वो केवल 12 से 14 लाख गधे ही इकट्ठे कर पा रहे हैं। पहले तो इसको कुछ अफ्रीकी देशों से export किया जाता था, पर कोरोना काल में उन देशों ने अपने देश के गधों की कम होती जनसंख्या से चिंतित होकर export पर बैन लगा दिया और चीन के पास एक ही रास्ता बचा, वो था पाकिस्तान। तब की इमरान खान सरकार ने भी खुश होकर चीन को अस्सी हजार पाकिस्तानी गधों को export करने का वादा कर डाला। साथ ही साथ पाकिस्तान ने चीन की सहायता से दुनिया का सबसे बड़ा तीन हजार एकड़ में फैला हुआ एक अत्याधुनिक donkey farm बनाया। यहाँ हम आपको बता दें कि भारत की नई दिल्ली स्थित सबसे बड़ी medical institute All India Institute of Medical Sciences महज 115 एकड़ में फैली हुई है। जाहिर है पाकिस्तान का ध्यान donkey farm बनाने की तरफ ज़्यादा है बनिस्बत मेडिकल इंस्टीट्यूट बनाने के। पाकिस्तान के एक प्रतिष्ठित टीवी चैनल जियो के अनुसार चीन पाकिस्तान में donkey फार्मिंग को बढ़ावा देने के लिए तीन बिलियन डॉलर निवेश करने को तैयार है, जो कि पाकिस्तान रुपए के हिसाब से बावन हजार करोड़ के आसपास है। इस पर वहां के टीवी चैनल ने पाकिस्तान की सरकार का मजाक उड़ाया। इसकी छोटी सी क्लिप आप देखिए।
इंसान और गधे का रिश्ता तो सदियों पुराना है, मगर लाहौर में गधों का कारोबार अचानक चमक उठने से गधा पालने वाले लोग खुशी से फूले नहीं समा रहे। कैमरामैन मोहम्मद सादिक के साथ अमीन हफीज, जियो न्यूज़, लाहौर।
इसके बाद इमरान खान के विरोधियों ने तो इमरान खान को donkey राजा तक कहना शुरू कर दिया। उनकी लंदन में दी गई इंटरव्यू का कुछ क्लिप पूरी दुनिया में वायरल हो गई।
मैं पाकिस्तानी था। आप अगर गधे के ऊपर लकीरें डाल दें तो वो जेबरा नहीं बन जाता, वो गधा गधा ही रहता है।
हालांकि उनकी इंटरव्यू का कुछ कंटेस्ट कुछ और था। कुछ समय तक तो मीम बने, फिर बात हवा हवाई हो गई, क्योंकि पाकिस्तान को आर्थिक तंगी से बचने के रास्तों में से एक रास्ता नज़र आया पाकिस्तान के गधों को दुनिया भर में export करने का। दोस्तों, हम भी चाहते हैं पाकिस्तान खूब तरक्की करे, पर यह पाकिस्तान की आवाम और हुक्मरानों को देखना है कि वो दुनिया भर में सबसे ज़्यादा गधा पैदा करना चाहते हैं या फिर डॉक्टर्स और इंजीनियर्स। जहाँ तक हमारी बात है, हिंदुस्तान में सरकार मनमोहन सिंह की हो या मोदी की, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हमारा देश सुंदर पिचाई जैसे बिजनेस लीडर पैदा करता था, है और रहेगा भी। साथ ही साथ पाकिस्तान में भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, चाहे सरकार भुट्टो की हो, इमरान खान की हो, परवेज़ मुशर्रफ की हो या फिर नवाज़ शरीफ की, वहाँ गधों की जनसंख्या बढ़ती थी और रहेगी, और वो इन गधों को दुनिया भर में गर्व से export करते भी रहेंगे तब तक जब तक वहाँ के हुक्मरान 300 एकड़ के donkey farm बनाने के साथ-साथ भारत की तरह कुछ आई आई टीज़, कुछ एन आई आई टीज़, कुछ ऑल इंडिया मेडिकल इंस्टीट्यूट्स या फिर आई आई एम एस जैसी शैक्षिक संस्थाएं नहीं बनाएंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करें। जय पाकिस्तान, और हमारे हिंदुस्तान की जय तो है ही। बाय।